तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, एक खास चैनल जिसके माध्यम से आप घर बनाने से जुड़ी हुई हर एक जानकारी ले सकते हैं। डिजाइन से लेकर के कंस्ट्रक्शन तक हर एक तरह की जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती है। दोस्तों, आप जो हमारे वीडियो में ये बड़ा सा गेट देख रहे हैं, और मैं आपको बता दूं इसकी चौड़ाई जो है वो 18 फीट के लगभग है। और मैं आपको इसके कॉस्टिंग के बारे में बात करने वाला हूं कि इसको बनाने में आखिर कितना रुपया लगा है। बहुत ही स्मार्टली इसका खर्च को काफ़ी कम रखा गया है और क्या कुछ इसमें किया गया है, मैं सबसे पहले तो गेट के बारे में बता देता हूं और लास्ट में रेट भी आपको बताऊंगा। सबसे पहले गेट किस तरह से बनाया गया है, तो आपको मैं बता दूं कि इसमें फ्रेम जो रहेगा उसका मजबूत होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसमें 2 इंच पत्ती में फ्रेम बनाया गया है, आप देख सकते हैं ये जो है वो 2 इंच वाला पत्ती है और ये फ्रेम बनाया हुआ है। और इसमें अगर बात कर ले सीट की, तो दोस्तों इसमें जो है वो एस्बेस्टर का सीट लगाया गया है। और बात कर लेते हैं तो इसको सपोर्ट करने के लिए क्रॉस में जो है वो पत्ती का इस्तेमाल किया गया है, 2 इंच वाला पत्ती का ही इस्तेमाल इसमें किया गया है। और रिपीट आप देख सकते हैं, और रिपीट से मैंने जैसे कि शुरू में बताया कि रिपीट का यूज हुआ है, इसका मतलब है कि आप इस सीट को बाद में अगर गेट बदलते हैं, चूंकि ये टेम्पररी गेट लगाया गया है और मेन गेट कोई भी ऐसा नहीं चाहेगा, मेन गेट में थोड़ा सा डिजाइन होना ही चाहिए, लेकिन बाउंड्री किया हुआ है और उसमें लगा करके छोड़ने के लिए काफ़ी बढ़िया गेट है। बाहर से देखिएगा तो कुंडी वगैरह कुछ नहीं है, सिर्फ एक ताला पट्टी का इस्तेमाल किया गया है। 3 क्लैंप आपको दिख जाएंगे जो कि गेट को सपोर्ट करते हैं, निचला वाला सबसे ग्राउंड सपोर्टेड क्लैंप भी लगाया गया है। दोस्तों अगर बात कर लेते हैं इसके कॉस्टिंग की, तो जो चदरा है उसका कॉस्टिंग काफ़ी कम पड़ा है और जिसके कारण इस पूरे गेट का कॉस्टिंग जो है वो कम हो गया है। और इसका वजन, ये ऐसा गेट जो होता है वो वजन के हिसाब से बनाया जाता है। और इस पूरे गेट का वजन की बात करें तो 280 किलो इसका वजन है और 75 रुपये के हिसाब से प्रति केजी 75 रुपये के हिसाब से इस गेट को बनाया गया है। 280 केजी इसका वजन है और पूरा कॉस्ट इसका जो है वो 21,000 का आया है। और जो बगल में कॉलम देख रहे हैं वो सब आपको अलग से लगवाने पड़ते हैं। जो लेबर कॉस्ट होता है कॉलम ढलाई वगैरह की, सारा चीज़ अलग से रहेगा। गेट आपको 21,000 में मिल जाएगा। उम्मीद है वीडियो जानकारी की रही होगी। धन्यवाद।